हेलो दोस्तों, तो आज हम समझने वाले हैं gear terminology के बारे में। देखिए बहुत सारी टर्म्स होती हैं, तो एक एक करके हम समझेंगे और कोशिश करेंगे कि एक एक टर्म आपको क्लियर हो। तो देखिए हमारे पास जब गियर, दो गियर आपस में मैच करते हैं ना, तो कुछ इस तरह से चलते हैं कि एक जो है दूसरे के ऊपर फोर्स लगाएगा। अब जब फोर्स लगाएगा तो ये तो है नहीं यार कि एक गियर लिया हमने, मान लिया ऐसे गियर लिया और दूसरा कोई भी गियर लिया आपस में मैच कर दिया, तो ये तो पॉसिबल नहीं है ना मेरे भाई कि कुछ भी बोल दो कुछ भी ले आओ आपस में जुड़ जाएगा, ऐसा नहीं होता। जब हम मैन्युफैक्चरिंग करते हैं ना, एक एक चीज़ का हमें ध्यान रखना पड़ता है। अगर हमने गलत मैच कर दिया आपस में, अरे यार सिंपल सी बात है, मैं अगर एक फिंगर दूसरे में ऐसे फिट करना चाहता हूँ, एक ऐसे गियर बनाता हूँ जिसकी विड्थ ही नहीं है और दूसरी इसकी विड्थ ज़्यादा है, इसका गैप नहीं है, इसमें कैसे फिट आ जाएगा, ये आएगा ही नहीं। तो हमें ये सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। देखिए मेरे पास ना एक वीडियो है, उस वीडियो से आपको बहुत ज़्यादा क्लैरिटी आ जाएगी। तो आधा तो अब देखो दो तरह के स्टूडेंट हैं, जो एक तो चाहते हैं सिर्फ समझना कि ये होता क्या है, दूसरा चाहते हैं कि इसकी डेफिनेशन। तो पहले हम समझ लें क्या चीज़ें हैं। अगर आपको डेफिनेशन भी चाहिए तो आप आगे चलना, नहीं तो आप वीडियो वहीं रोक सकते हैं। तो इस वीडियो को देखो ध्यान से। तो इस वीडियो से हम समझेंगे। देखिए हमारे पास एक गियर, तो गियर को हम जूम करते हैं, एक टूथ लेते हैं उसका, एक टूथ लेते हैं, तो हमारे पास ये एक टूथ है। इसका जो आउटर डायमीटर होगा, सबसे बाहर वाला डायमीटर, ठीक है, हमारे पास पूरा एक गियर है, तो गियर का आउटर डायमीटर जो होगा, हमारे पास आउटर डायमीटर उसका देखेंगे तो सर्कल बन जाएगा, एक बाहर वाला सर्कल बन जाएगा। उस सर्कल को हम क्या कहते हैं, अडेंडम सर्कल। तो ये हमारे पास अडेंडम सर्कल है जो कि बाहर का है, ओके। दूसरा हमारे पास जो आ जाता है वो आ जाता है डिडेंडम सर्कल। तो ये है हमारे पास डिडेंडम सर्कल। इस चीज को समझना, ये ब्लू कलर में, ये ब्लू कलर में तो जो हमारे पास गियर था ना, गियर का जो ये वाला एरिया, ये वाला, तो इसका अगर हम सर्कल बना दें, इसका सर्कल बना दें तो वो क्या बन जाएगा, डिडेंडम सर्कल। तो ये आ गया अडेंडम और वो आ गया डिडेंडम सर्कल। तो दो सर्कल हमारे पास यहाँ पे आ गए। तीसरा हमारे पास आया था पिच सर्कल। अब ये पिच सर्कल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखिए सिंपल सी बात बताता हूँ आपको, एक गियर जब दूसरे गियर को टच करता है ना, तो एक पॉइंट पे टच करता है, पूरा सरफेस टच नहीं करने देते। अगर पूरा सरफेस टच टच हो गया ना, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन और बहुत ज़्यादा नॉइस प्रोड्यूस होगी। तो हमारा एक पॉइंट टच में आता है, उस पॉइंट्स को जब जोड़ते हैं ना, तो हमारे पास एक पिच सर्कल बन जाता है। तो ये पिच सर्कल इन दोनों के बीच का सर्कल होता है। देखो ये पूरा सर्कल ऐसे निकल रहा है, तो ये पिच सर्कल होता है। तो ये क्या है, हाइपोथेटिकल है। हाइपोथेटिकल मतलब इनको हम इमेजिनरी बोल सकते हैं, है नहीं लेकिन हम मानते हैं ताकि हमने कैलकुलेशन पार्ट करना होता है। अब देखिए एक होता है क्लियरेंस सर्कल।
क्लियरेंस सर्कल, सर्कल क्या है कि यहाँ पे ये देखो येलो वाला सर्कल जो है, ये येलो वाला, ये हमारे पास क्लियरेंस सर्कल होगा। ये किस तरह से क्लियरेंस सर्कल है, कुछ इस तरह से समझो कि मेरे पास एक, हमारे पास यहाँ पे एक गियर है, गियर के टीथ हैं और ये है। अगर मैं इसके अंदर फिट ऐसे बिठा देता हूँ, इसके साथ बिठा देता हूँ और टच करता हूँ तो ये इसको ख़राब कर सकता है ना। तो हम थोड़ा सा ऐसे क्लियरेंस लेके चलेंगे, हल्का सा क्लियरेंस लेके चलेंगे ताकि ये एक टीथ दूसरे के अंदर जाके उसको ख़राब ना कर दे। तो हमारे पास ये जो होगा वो होगा क्लियरेंस सर्कल, ठीक है, क्लियरेंस सर्कल होगा। तो ती-, चार सर्कल हो गए, चारों सर्कल का आपको समझ आ गया होगा। अब इसके बेस पे हमें क्या समझना है, देखो स-, ये हमारे पास ये वाला कलर कौन सा था, पिच सर्कल का। तो पिच सर्कल से लेके अडेंडम सर्कल का डिस्टेंस, जो सीधा डिस्टेंस है उसको हम अडेंडम बोल देते हैं। सिंपल सा है, अडेंडम सर्कल तक का डिस्टेंस क्या है, अडेंडम। और यहाँ की क्या है, डिडेंडम। ये डिडेंडम कहाँ तक है, डिडेंडम डिडेंडम सर्कल तक है, सर्कल तक। अगर मान लो मैं इन टोटल इसकी विड्थ देखता हूँ, इसकी विड्थ देखता हूँ, तो ये मेरे पास क्या बन जाएगा, टोटल डेप्थ। ये क्या बन जाएगा, टोटल डेप्थ बन जाएगा मेरे पास, ठीक है। टोटल डेप्थ कितनी, यहां से लेके यहां तक। लेकिन हम अगर क्लियरेंस उसमें से माइनस कर दें, कि क्लियरेंस तो नहीं चाहिए ना, क्लियरेंस नहीं चाहिए, तो वो जो अगर क्लियरेंस माइनस कर दे तो वो हमारे पास जो बच जाता है ये वाला, ये लेंथ बच जाती है ना, तो ये लेंथ क्या कहलाती है, working depth, working depth total. ये देखो मैं फिर से सिंपल हाथों को यूज करूँ, कुछ नहीं है। अगर मैं यहाँ से यहाँ तक का टिथ का द-, जो हमारे पास डिस्टेंस वो देखता हूँ तो वो मेरे पास क्या बन गया था, मेरे पास टोटल डेप्थ। लेकिन उसमें से क्लियरेंस माइनस कर दे तो वर्किंग, क्योंकि वर्किंग सिर्फ इतनी डेप्थ तक हो रही है ना, बाकी नहीं हो रही क्योंकि क्लियरेंस है वहाँ पे। तो इ-, इतना सा ईजी है, ठीक है। तो ये ईजी पार्ट है, बड़ा ईजी पार्ट है, इससे बहुत ज़्यादा समझिए। तो हमारे पास ये इस चीज़ में देखना, इसका ऊपर वाला जो सरफेस होता है इसको हम कहते हैं टॉप लैंड। क्या कहते हैं, टॉप लैंड कहते हैं। और ये वाला हिस्सा देखो, अब हमने हा-, हाफ करने का फायदा क्या होगा था, ये वाला जो पिच सर्कल था ना, इसके ऊपर वाला ये हिस्सा है फेस और नीचे वाला ये हिस्सा है फ्लैंक। तो फेस ऊपर वाला और ये फ्लैंक है हमारे पास, तो इजी है। फेस विड्थ देखिए, ये है फेस विड्थ, इसको कहते हैं फेस विड्थ। तो आ-, आपको एक एक चीज क्लियर हो जाएगी इससे, बहुत ईजी है समझना। और ये देखिए टूथ थिकनेस, ये है टूथ थिकनेस, कितने टूथ कितना, अ, थिक है, बस इतना सा सिंपल, सिंपल सी बात। टूथ स्पेस क्या है कि आपस में दो टूथ आपस में स्पेस कितना है उसमें, टूथ का स्पेस। तो इंग्लिश के वर्ड को समझो, वैसे ही समझ आने वाला है कि, कि मतलब क्या है इसका, ठीक है। ये चीज होगी। अब मेरे पास एक चीज आती है कि पिच, पिच क्या है। देखिए क्रिकेट में भी आप देखते हैं ना, पिच है, पिच है, तो हम क्या कहते हैं, विकेट से लेके विकेट तक का डिस्टेंस, उसको पिच बोल देते हैं। इसमें भी हमारे पास एक पॉइंट से लेके दूसरे पॉइंट, कॉरस्पॉन्डिंग पॉइंट, अगर मैं ये पॉइंट लूंगा तो ये यहां तक का पॉइंट, अगर मैं ये पॉइंट लूंगा तो ये पॉइंट, अगर ऐसे दो पॉइंट आपस में डिस्टेंस देखते हैं, पिच से ले, पिच क्या है, एक विकेट से दूसरे विकेट का डिस्टेंस, इस विकेट से इस विकेट तक का, इस पॉइंट से इस पॉइंट तक का डिस्टेंस, सीधा डिस्टेंस, उसको कहते हैं पिच। लेकिन अगर कोई कह दे कि नहीं हमें सर्कुलर पिच पता करनी है, सर्कुलर क्या हो जाएगी, बस इस सर्कल के साथ साथ चलेगी, इसके सर्कल के साथ। अगर मैं यहाँ से पॉइंट से नोट करूँ और ये सर्कल के साथ चलूँ तो ये पिच सर्कल कहलाएगा, सीधा पिच और घुमा के पिच सर्कल। तो घुमा के पिच सर्कल किस तरह से देखो, ये पिच आ गया। अगर पिच सर्कल की बात करें तो ये यहाँ वाला डिस्टेंस, ये देखो बाहर आ जाएगा, ये बाहर आ जाएगा, तो सर्कुलर पिच कहलाएगा। तो ये सर्कुलर पिच कहलाएगा। सर्कुलर पिच और पिच दोनों में डिफरेंस है। तो हमारे पास ये चीज़ आ जाती है। ये आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। आई होप ये इजी लगे लगा होगा आपको और ये चीज़ इजी लगी होगी समझनी। अगर आपको लगता है कि मुझे इतना समझ आ चुका है तो ये पार्ट वन है वीडियो का, ये पार्ट वन है वीडियो का। इस पार्ट वन वीडियो के बाद मैं पार्ट टू में आपको एक एक इसकी जो डेफिनेशन के साथ कराऊंगा, ठीक है। तो डेफिनेशन देखनी है तो पार्ट टू वीडियो, यहाँ पे मैं वीडियो का लिंक दे रहा हूँ, वहाँ पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। फेस ऑफ टूथ, तो उसमें मैंने समझाया था, अब थोड़ी सी डेफिनेशन के साथ। It is defined as the surface of tooth above the pitch circle is known as face. तो मैं यहाँ पे बना के दिखाता हूँ। देखो मेरे पास मान लो यहाँ पे ये वाला जो फेस है, यहाँ पे देखना, ये जो यहाँ पे है, इसको फेस बोलेंगे, फेस। तो ये हमारे पास जैसे पिच सर्कल था ना, उसके ऊपर वाला जो हिस्सा है अडेंडम तक का, अडेंडम सर्कल का तक तक का, वो जो कहलाएगा वो हमारे पास फेस कहलाएगा। तो सिर्फ ये वाला हिस्सा। ओके, नेक्स्ट आइए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।